हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो पिछले कुछ दिनों से आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है, एक जो जगह उसका नाम है NagornoKarabakh. तो इस जगह के बारे में हम लोग समझेंगे। यहाँ पे मेन यहाँ पे NagornoKarabakh से रिलेटेड जो हिस्टोरिकल डिस्प्यूट है, लगभग पिछले चार दशकों से दोनों ही देशों के बीच में यहाँ पे NagornoKarabakh के लिए यहाँ पे जो है अलग-अलग टाइम में यहाँ पे डिस्प्यूट्स चल रही है। इसके हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। अगर यहाँ पे वार जो है एक सीरियस लेवल पे चली गई तो इसके पॉसिबल इंपैक्ट क्या हो सकती है, इंटरनेशनल हो गई यहाँ पे, फिर इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से क्या प्रॉब्लम्स होगी, इंडिया की रिलेशन आर्मेनिया और अजरबैजान के साथ क्यों इंपॉर्टेंट है, फ्रॉम इंडिया के एंगल से देखेंगे यहाँ पे तो बहुत कुछ चीजें यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। From international relationship point of view के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। और इस वीडियो का जो नोट है आपको हमारे वेबसाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली NagornoKarabakh रीजन के लिए यहाँ पे आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में फिर से युद्ध जैसी सिचुएशन आ गई है। आर्मेनिया ने यहाँ पे बोला है कि अजरबैजान के हम लोगों ने काफी सारे सोल्जर्स को मार गिरा है, हेलीकॉप्टर्स को यहाँ पे फोड़ा है, लेकिन अजरबैजान का यहाँ पे कहना है कि उन लोग जो है यहाँ पे डिस्प्यूट से रिलेटेड जो भी क्लेम आर्मेनिया ने की है उसको यहाँ पे वेरीफाई करेंगी। अभी ये जो जगह है NagornoKarabakh, तो इसमें कहा गया है कि 95% जो लोग रहते हैं वो आर्मेनियन ओरिजिन है। तो इसके हिसाब से यहाँ पे जो है NagornoKarabakh ये जो है आर्मेनिया के पास आनी चाहिए, लेकिन इंटरनेशनली जो है ये जगह NagornoKarabakh ये जो है अजरबैजान का ही एक पार्ट माना जाता है। अगर देखेंगे यहाँ पर रिलीजन पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से आर्मेनिया में क्रिश्चियन मेजोरिटी और अजरबैजान में मुस्लिम मेजोरिटी है। तो इसके हिसाब से दुनिया के अलग-अलग कंट्रीज यहाँ पे दो हिस्सों में बढ़ गई है, अलग-अलग कंट्रीज यहाँ पे सपोर्ट कर रही है अलग-अलग देशों को। अभी आर्मेनिया को जो यहाँ पे जो है रशिया का सपोर्ट मिल रहा है, लेकिन अजरबैजान को यहाँ पे जो है एक, अ, मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री है। टर्की, पाकिस्तान, यूएसए, चाइना यहाँ पे जो है अजरबैजान को सपोर्ट कर रही है। अगर मैप में देखेंगे तो थोड़ा सा आपको आइडिया हो जाएगा यहाँ पे। तो देखिए ये जो ऑरेंज पार्ट का हिस्सा है ये अजरबैजान है। यहाँ पे अजरबैजान का कैपिटल जो है बाकू, एकदम कनेक्टिंग में यहाँ पे कास्पियन सी है, ऊपर नॉर्थ में जो है रशिया, जॉर्जिया, और देखिए यहाँ पे ये जो पेल ब्राउन कलर का एरिया है ये है आर्मेनिया। आर्मेनिया का यहाँ पे कैपिटल है येरेवान, जो टर्की और यहाँ पे देखिए कि ईरान के साथ भी कनेक्टेड है थोड़ा सा। तो यहाँ पे आर्मेनिया के साथ यहाँ पे जो ये ऑरेंज कलर का हिस्सा है ये एक्चुअली Azerbaijan का ही एक पार्ट है, लेकिन दोनों ही हिस्सा जो यहाँ पे लैंड मास से कनेक्टेड नहीं है। अभी जो ये ग्रे कलर का हिस्सा देख रहे हैं आप, ये जो है एरिया कंट्रोल बाय आर्मेनिया है और जो ये रेड कलर का पोर्शन है, ये रेड कलर के पोर्शन ही जो है NagornoKarabakh दोनों ही देश जो यहाँ पे क्लेम कर रही है यहाँ पे। तो आर्मेनिया के बीच में यहाँ पे देख सकते हैं लेक सेवान। तो हिस्ट्री ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से आपको मैप बेस्ड क्वेश्चन कुछ भी पूछा जा सकता है, तो इसके लिए मैप हमेशा यहाँ पे जब भी इंटरनेशनल रिलेशन या ऐसे कुछ टॉपिक्स मिले डेफिनेटली आपको स्टडी करनी चाहिए। अभी दोनों ही देशों को जो 1991 में यूएसएसआर जब टूटा था, दोनों ही देश जो है अजरबैजान और आर्मेनिया, उनको इंडिपेंडेंस मिली थी। लगभग 14 देश उस टाइम में जो है इंडिपेंडेंस मिली थी 1991 में, जैसे कि Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine हो गया, काफी सारे जो मिडिल एशियन कंट्रीज है, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Kazakhstan, Uzbekistan, Georgia, Moldova, काफी सारे देश को उस टाइम में इंडिपेंडेंस मिला था। तो ये दे सकते हैं रशिया अभी भी जो है दुनिया का सबसे बड़ा जो देश है in terms of land mass. तो यहाँ पे अगर हम लोग आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में देखेंगे तो 1920 में रशिया उस टाइम जो सोवियत यूनियन हुआ करती थी, तो NagornoKarabakh को जो है इसको एक ऑटोनोमस रीजन घोषित किया था विद इन अजरबैजान। 1988 में जब ऑटोनॉमी NagornoKarabakh को मिल गया था तो उन्होंने एक लेजिस्लेचर पास किया था कि उन लोग जो है आर्मेनिया के साथ ज्वाइन करना चाहते हैं। तो क्या हुआ उस टाइम में जो है यहाँ पे जो अजरबैजान ने यहाँ पे बोला है कि अजरबैजान ने ये जो उन लोगों ने जो रिजोल्यूशन पास किया था उसको जो है यहाँ पे अपोज किया था। Then यहाँ पे जो है 1991 में जब ये डिस्प्यूट चलती आ रही थी तो NagornoKarabakh ने बोला कि ठीक है हम अकेले रहेंगे, हम किसी के साथ नहीं रहेंगे, जब इंडिपेंडेंस मिल गई थी। तो ये जो है अजरबैजान ने इसको बॉयकॉट कर दिया था। तो उसके बाद से जो है वार जो है 1991 के बाद से आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में बीच बीच में चलती आ रही थी। तो 1994 में जो रशिया ने दोनों ही देशों के बीच में मध्यस्थता की कि कोई यहाँ पे किसी के बीच में यहाँ पे झगड़ेगा नहीं। 2016 में यहाँ पे क्या होता कि फिर से दोनों ही देशों के बीच में यहाँ पे जो है कॉन्फ्लिक्ट बढ़ गई, यहाँ पे फिर से यहाँ पे वार छिड़ गई, जिसको है यहाँ पे फोर डे वार भी बोला जाता है। अभी 2020 में यहाँ पे फिर से ये प्रॉब्लम शुरू हो गई है। तो यहाँ पे देखिए कि अगर हम लोग बात करेंगे ये वार जैसी सिचुएशन अगर और भी आगे बढ़ गई तो उसका इफेक्ट क्या होगा। तो देखिए कि यहाँ पे कोविड नाइनटीन की वजह से, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि रिसेंटली टोटल जो डेथ है यहाँ पे 10 लाख पार कर चुकी है। यहाँ पे 10 लाख एक बहुत ही बड़ा अमाउंट है कि 10 लाख लोग जो है दुनिया से अभी जा चुके हैं, एक बहुत ही बड़ा अमाउंट है। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे सोशल अनरेस्ट जैसी सिचुएशन बहुत ही खतरनाक हो सकते हैं। इकोनॉमिक इंपैक्ट क्या हो सकती है कि अजरबैजान ये एक ऑयल एंड गैस इंपोर्टर है यूरोप या फिर सेंट्रल एशिया के लिए। अगर वार जैसी सिचुएशन आ गई यहाँ पे ऑयल इंपोर्ट की वजह से यहाँ पे प्राइस बहुत बढ़ जाएगी यूरोप और सेंट्रल एशिया में। इंटरनेशनली ऑयल की प्राइस बढ़ सकती है। तो क्या होता है कि एक्सपोर्ट हो गई या फिर इंपोर्ट हो गई, उसमें प्रॉब्लम्स आ सकती है। इंडिया के लिए जो भी एक्सपोर्ट जो सॉरी इंडिया इंपोर्ट करती है उसके प्राइसेस बढ़ जाएगी। इंटरनेशनल इन्वॉल्वमेंट अगर यहाँ पे हो गए तो देखिए कि रशिया जो है आर्मेनिया को सपोर्ट कर रही है, टर्की यूएसए जो है अजरबैजान को सपोर्ट कर रही है। और अगर इस ये फिर से बढ़ गई तो टर्की और रशिया के बीच में यहाँ पे क्लैश हो सकती है। अगर बात करेंगे यहाँ पे रशिया और इसराइल दोनों ही देशों को यहाँ पे जो है आर्म्स भेजती है, तो डेफिनेटली उन लोग नहीं चाहेंगे कि वार जैसी सिचुएशन बन सके यहाँ पे। अगर हम लोग इंडिया और आर्मेनिया के रिलेशंस के बारे में देखेंगे तो 2017 में उस टाइम इंडिया के जो वाइस प्रेसिडेंट ने आर्मेनिया का कैपिटल येरेवान विजिट किया था। स्वाथी मिलिट्री वेपन आप देख सकते हैं, मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बना चुका हूं। तो स्वाथी मिलिट्री जो रेडार सिस्टम जो है इंडिया ने आर्मेनिया को भेजा था, जिसके जरिए दुश्मनों का जो ठिकाना बहुत ही एक्यूरेटली पता लगा सकते हैं। तो इंडिया भी जो है आर्मेनिया को आर्म सप्लाई करना यहाँ पे शुरू कर दिया है। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे जो काफी सारे इंडियन स्टूडेंट्स, बहुत सारे जो कंट्रीज जैसे कि आर्मेनिया, जॉर्जिया, लिथुआनिया, बेलारूस, यहाँ पे मेडिकल कोर्सेज पढ़ने जाते हैं। बहुत सारे इंडिया के लेबर माइग्रेंट जो है आर्मेनिया जाते हैं। तो आर्मेनिया और इंडिया के बीच में काफी अच्छी रिलेशंस है। अगर देखेंगे यहाँ पे आर्मेनिया के पॉइंट ऑफ व्यू से के हिसाब से इंडिया बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है, क्योंकि अजरबैजान, पाकिस्तान, टर्की इन तीनों ही कंट्री ने इंडिया को जो है कश्मीर के इशू में अपोज किया था। तो डेफिनेटली अगर आर्मेनिया जो है इंडिया का साथ रहेगा तो आर्मेनिया के यहाँ पे सोचना है शायद इंडिया आर्मेनिया को सपोर्ट कर दे। अभी अगर देखेंगे इंडिया और अजरबैजान के रिलेशन के हिसाब से जो international north south transport corridor, तो इसको अगर मैप में देखेंगे तो देखिए इंडिया से अगर मॉस्को पहले कुछ भेजना पड़ा था तो यहाँ पे देखिए पूरा यहाँ पे जाके मिडल ईस्ट से होके यहाँ पे सुएज कनाल होके पूरा यूरोप जाके इंग्लिश चैनल से होके स्कैंडिनेवियन कंट्री से होके मॉस्को जाना पड़ता था। अभी क्या हो गया 2017 के बाद से एक ऐसा रेल रूट बनाने की कोशिश की जा रही है यहाँ पे चाबहार पोर्ट से अगर मुंबई से जाके पूरा ईरान से यहाँ पे देखिए थ्रू शिप अगर यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ से जो है रेल रोड, फिर यहाँ पे जो है रोड से यहाँ पे मॉस्को कम्युनिकेट किया जा सकता है आधे से कम डिस्टेंस में। तो ये जो रास्ता जाती है ये अजरबैजान से होके जाती है। तो देखिए यहाँ पे international north south transport corridor यहाँ पे India, Iran, Afghanistan, Azerbaijan, Russia, Central Asia और यूरोप यहाँ पे इन्वॉल्व है। तो शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि हम लोग जानते हैं यहाँ पे इंडिया आठ मेंबर कंट्रीज में से इंडिया एक पार्ट है और उसमें अजरबैजान जो है यहाँ पे एक डायलॉग पार्टनर है। तो डेफिनेटली अजरबैजान और इंडिया जो है इंटरनेशनल ग्रुपिंग्स में भी आती है। यहाँ पे 2018 में जो है इंडिया के external affairs minister Sushma Swaraj वहां पे जो है बाकू में जो है अजरबैजान की वहां पे विजिट में गई थी। तो डेफिनेटली इंडिया के साथ भी अजरबैजान की रिलेशंस काफी अच्छी है। इंडिया की जो ओएनजीसी विदेश जो है एक इन्वेस्टर है अजेरी चिरांग गुनाशिली, तो यहाँ पे जो है अजरबैजान में जो ऑयल की जो यहाँ पे बहुत ही ज्यादा रिसोर्सेज है, इंडिया भी वहां पे जो है इन्वेस्ट कर रही है। तो एक चीज देखिए, अभी पूरी दुनिया अलग अलग जगह पे यहाँ पे बढ़ रही है अपने अपने इंटरनेशनल पॉलिटिक्स अपने अपने फायदे के लिए यहाँ पे। तो डेफिनेटली अभी इंडिया को ऐसे बारे में नहीं सोचना चाहिए। इंडिया को अभी यहाँ पे एक डिप्लोमेटिक रिलेशंस के हिसाब से दोनों ही देशों के बीच में यहाँ पे बातें करनी चाहिए कि वार जैसी सिचुएशन ना हो, जो भी प्रॉब्लम से आपस में आप लोग समझाइए, वार से किसी का भला नहीं होने वाला। तो इंडिया को यहाँ पे जो है एक न्यूट्रली यहाँ पे जो है सपोर्ट करनी चाहिए दोनों ही देशों को। तो ये था हम लोग का कंप्लीट एनालिसिस रिगार्डिंग आर्मेनिया और अजरबैजान का कॉन्फ्लिक्ट जो अभी चल रही है। आशा करते हैं यहाँ पे बहुत सारी बातें आपको समझ में आएगा, इन एंड आउट हिस्ट्री से, यहाँ पे हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे या फिर अगर हम लोग यहाँ पे जो इंपैक्ट पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से, international relationship point of view के हिसाब से डिस्कस किया। अगर ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा तो इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।